वाट्सप गाइस कैसे है आप सभी वल्कम बैक तो अनधर वीडियो आज कर वीडियो थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि मैं यहां पर तो डिसकस करूंगा अगर आप फोटोग्राफी प्रोफेशनल है फोटोग्राफी एंतुजियास्ट है ज्यादा से ज्यादा पीसी पर अगर अगर मार्केट में कॉप्योटेशन है तो बहुत सारे अच्छे-चे प्रोडेंगे अगर कॉम्प्योटरेशन नहीं तो जैसे ही एक product बनाता है उसी में खुश रहना पड़ेगा ज़्यादा से ज़्यादा customers का feedback लेकर अच्छे products भी नहीं बनाते है अगर इसका एक competitor आ जाता है अच्छा वाला तो बहुत ही अच्छा competition बनता है यह दोनों software एक तो HDR नाम में ही HDR है Aurora HDR तो Aurora HDR जो है basically आपका जो भी photos है वो HDR में convert कर देता है single image ही क्यों ना हो तो HDR में easily convert कर देता है धेर सारे presets है बहुत अच्छे-च्छे filters है और आप look-up table जो LUT कहते हैं वो वाला भी है इवन बहुत सारे अच्छे professionals का industry में photography professionals का जो भी presets रहता है वो भी इसमें डाला गया है यानि कि आपको एक total package मिल रहा है very very easy to edit actually तो इनका layout जो है जो libraries है यानि कि आपना photos organize कर सकते है अगमान लिजे अगर आप एक travel करके आया है तो उसका सारा pictures जो है अच्छे तरह से folder बना के obviously आप windows हो या फिर mac में हो बहाँ पर folder organize करके डालते है लेकिन जब आप import करेंगे software में तो यहाँ पर libraries इन्होंने जो बनाया है very very easy है और आपका जो workflow रहता है वो बहुत आसन कर देता है और धेर सारे ऐसे color labels भी इन्होंने लगाया है कि आपको मान लिजी आप यह 10 pictures में 5 pictures आप use नहीं करते है और सिर्फ 5 pictures आप edit करना चाहते हैं लेकिन बाद में तब क्या कर सकते हैं आप just ऐसे red color में label जो रहता है उन सारे photos को red color दे दीजे और जो आप edit करना चाहते हैं उसको green color दे सकते हैं ऐसे करके organize करेंगे तो instantly आप जब भी open करेंगे तो आपको पता चले का हाँ मुझे यहीं edit करना है pictures तो ऐसे बहुत time saving है और सबसे important देखें इसमें full fledged software है ऐसा नहीं कि यह वाला missing है वो वाला missing है ऐसा कुछ नहीं just as an adobe photoshop, adobe lightroom का alternative हम कह सकते हैं of course adobe photoshop वो सारा बहुत ही बड़ा है feature set लेकिन यहाँ पर जो focus इन्होंने किया है यह picture अगर edit करना चाहते है तो क्या-क्या चीज़ चाहिए and कैसे easy बना है इस workflow को तो ऐसे इन्होंने बनाया है तो ऐसे वाला software अगर आप देख रहे है तो definitely I would recommend by Luminar and one time payment है देखिए and अगर आप मेरा code जो है wik geek करके आप उसमें check out करते वाक्त code डालेंगे तो आपको discount भी मिलेगा and free trial देख सकते हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप यह software देखना चाहते है पहले खरीदी करने से पहले कि कैसा है software अगर आपके workflow को set होता है या नहीं तो definitely मैं suggest करूँगा कि आप एक बार trial download कीजिए मेरे link से तभी जाकर आपको free trial मिलेगा तो download करके आप trial version को use कीजिए फुल-fledged है ऐसा नहीं कि कुछ missing a trial में ऐसा कुछ नहीं है आप फुल-software को use कर सकते है यूज करने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो फिर से मेरा code भी की का आप लगा कर ले सकते है instantly discount भी मिलेगा and one time payment है देखे अगर आप alternative adobe buy करेंगे तो monthly plans रहेगा yearly plans रहेगा ऐसे कुछ धेर सारे रहते हैं यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं आपका software बन जाएगा and just one time pay तो very cheap price कहूंगा मैं because of the fact that इतने सारे offer करते है features तो बहुत ही आसान करतेता है कैसे भी photography related आप pictures निकालते हो तो hopefully ऐसे videos अगर आप देखना चाते हैं मैं of course इसका full tutorial दूँगा कि कैसे आप easily edit कर सकते हैं Luminar में and Aurora HDR में इसमें देखे अगर आप landscape का picture निकाल रहे हैं वहाँ पर dynamic range जो रहता है very very important रहता है तो कैसे dynamic range लाए उसके लिए भी artificial intelligence यूज़ करके अच्छा वाला boost इन्होंने एक ही slider में दिया है तो वो slider आप boost कर देंगे तो आपना dynamic range जो है वो cover कर देगा तो ऐसे सारी interesting चीज़ इन्होंने बनाया है तो definitely I recommend you try if you are a professional और beginner और even an enthusiast आप try कीज़े software को और मुझे comment section में बताए कि कैसे आपको यह software लगा तो hopefully आप try करेंगे और अगर आप इसका tutorial देखने चाहते है तो hit that like button share कीज़े अपने friends के साथ अपने जो भी photography related friends हो उनको share कीज़े ताकि उनको भी पता चले ऐसे software है alternative to Adobe और आपको ज्यादा नहीं pay करना पड़ेगा और इवन free trial भी आप देख सकते हैं तो don't forget to check the description section of this video मिलता हो अगले वीडियो में तब तक के लिए take care everyone बाई बाई